आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे health illness continuum. Generally foundation of nursing में हम यूनिट वन को डिस्कस करें। पार्ट वन वीडियो मैंने अपलोड कर दिया चैनल पे, अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ उसको पहले देख लीजिए। अब हम स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। हेल्थ इलनेस कंटिन्यूम एक ग्राफिक इलस्ट्रेशन है, मतलब कि कहीं ना कहीं एक दोनों बहुत ही ज़्यादा क्या करते हैं, कोरिलेट करते हैं। ये जनरली फर्स्ट प्रपोज करा था जॉन डब्ल्यू ट्रेविस ने, कब? 1972 में। जितना मैंने हाईलाइट करा ये इंपॉर्टेंट है, स्टार्टिंग में आप ये मेंशन करिएगा। इन्होंने डिस्क्राइब करा था कैसे वेलबींग सिंपली आप रह सकते हो जिससे आप इलनेस को दूर रखोगे, आप अपने आपके जो मेंटल और आपकी इमोशनल हेल्थ है कैसे उसको बूस्टअप करोगे, कैसे उसको कॉपरेट करोगे। तो इन्होंने बहुत सारे मॉडल्स भी दिए थे जो उनकी नॉर्मल हेल्थ के लिए रहते हैं, जिसमें इनका क्या रहता है, अगर आप इलनेस को ज़्यादा बढ़ाओगे तो इलनेस जितनी ज़्यादा बढ़ेगी, जितनी घातक होती जाएगी, कहीं ना कहीं वो कॉज करेगी आपके डेथ का। अगर आपकी गुड हेल्थ है तो कहीं ना कहीं आप क्या करोगे, वेलनेस प्रोडक्शन करोगे। तो सबसे बेटर एग्जाम्पल से समझेंगे तो आपको ईजिली समझ में आएगा। हेल्थ इलनेस कंटिन्यूम में आप इस तरीके से एक डायग्राम बना सकते हैं। जब आप न्यूट्रल रहते हो तो कुछ नहीं रहेगा, बट जब आप अवेयर हो जाते हो, एजुकेट हो जाते हो, ग्रोथ करते हो, तो क्या कहते हैं, हाई लेवल के वेलनेस रहता है। बट अगर साइन एंड सिम्टम्स मिल रहे हैं, फिर आपने ध्यान नहीं दिया, ट्रीटमेंट नहीं कराया, ट्रीटमेंट का मॉडल देख लो कैसे डिक्रीज हो रहा है, तो फिर क्या आप हो गए, डिसेबिलिटी हो जाएगी। डिसेबिलिटी का मतलब ये है कि आप कंटिन्यू मॉडल नहीं मान रहे हो, आपकी जितनी भी पर्सन अडेप्टेबिलिटी होती है वो अल्टर करेगी। अल्टर करने के बाद प्री मैच्योर डेथ या तो डेथ कॉज हो जाएगा, जिसमें आपके क्या होगा, पर्सन नाइदर भी स्पेशली वेल, क्या हो जाएगा, वो इल पर्सन हो जाएगा। फैक्टर्स इन्फ्लुएंसेस हेल्थ, तो कौन से ऐसे फैक्टर्स है जो आपके हेल्थ को इन्फ्लुएंस करेंगे? तो सबसे पहले फैक्टर अगर मैं बात करूँ तो ये इंडिविजुअल लाइफ स्टाइल फैक्टर्स होते हैं, डिपेंड करते हैं इंडिविजुअली लाइफ स्टाइल के ऊपर। नेक्स्ट क्या है, ये सोशल कम्युनिटी नेटवर्क्स पे डिपेंड रहता है। इसमें क्या होता है, जो आपके कॉन्स्टिट्यूशनल फैक्टर्स होते हैं वो आपका एज और सेक्स में आता है। नेक्स्ट, जब आप लिविंग एंड वर्किंग कंडीशंस में रहते हो तो आपका work environment, education, agriculture and food production. अगर आप वर्किंग कंडीशंस में देखोगे तो आपको मिलेगा unemployment, water and sanitation, health care services and housing. तो ये आपके पॉइंट्स है फैक्टर इन्फ्लुएंसिंग हेल्थ के। मेरे अकॉर्डिंग इसको समझाने की जरूरत नहीं है, इस नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा किस अकॉर्डिंग इन्फ्लुएंस करेगा। अगर आपको डायग्राम से ना क्लियर हो तो मैं एक एक पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले ह्यूमन बायोलॉजी, तो जेनेटिक इनहेरिटेंस का मतलब होता है हेरिडिटी की वजह से हेल्थ इन्फ्लुएंस होना। एज आपको पता है, जो ओल्ड एज होते हैं उनको हेल्थ कंडीशंस इतनी लो क्यों हो जाती है, क्योंकि उनका डिजीज कंडीशन हाई हो जाती है। रेस की बात करूँ, आपने सोशियोलॉजी में रेस पढ़ा तो उससे आपको क्लियर होगा कि कैसे अफ्रीकन में सिकल सेल अनीमिया ज़्यादा है, क्यों? क्योंकि वहाँ के हेरिडिटरी जीन्स में म्यूटेशन है। Self concept that means related to psychology, that means related to mind. Next क्या इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट में पहला पॉइंट आपका है फिजिकल इन्वायरमेंट। तो फिजिकल इन्वायरमेंट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कैसे अगर इन्वायरमेंट डिस्टर्ब रहेगा तो हेल्थ कैसे डिस्टर्ब करेगी। नेक्स्ट है बायोलॉजिकल इन्वायरमेंट। बायोलॉजिकल इन्वायरमेंट में मैंने आपको बताया कि जहां आप वर्क कर रहे हो, फॉर एग्जांपल अगर आप स्लम एरिया में तो आपको पता है कि वहाँ पे इतना हाइजीन नहीं रहता मेंटेन, तो वहाँ पे इंसेक्ट्स रहते हैं, बहुत सारे बाइट करते हैं, उसकी वजह से भी हो सकता है। टाइफॉइड तो मोस्ट कॉमन है क्योंकि वो कंटामिनेटेड फूड की वजह से हो सकता है। एज एग्जाम्पल आप इसमें मेंशन कर सकते हो। फाउंडेशन का मतलब होता है एक चीज़ को आप समझ गए ना तो उसमें आप बहुत लिख सकते हो।
फिर sir social environment social environment में क्या है? बिलीफ रिलीजन नॉर्मल आप सॉरी मोरल जितने भी आपने रेगुलेशन जितना भी आपने सोशोलॉजी पढ़ी है ना उतना आप सोशल इन्वायरमेंट में मेंशन कर दीजिए। लाइफ स्टाइल लाइफ स्टाइल का एग्जाम्पल तो आप खुद से देख सकते दे सकते हो। uh, कैसे? जैसे आपकी सेडेंटरी लाइफ स्टाइल है मतलब कि खाना पीना और लेट जाना या फिर रेस्ट करना। तो वो सेडेंटरी लाइफ स्टाइल आती है इससे क्या होगा? आपका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा और आपकी कहीं ग्रोथ नहीं होगी। ज़रूरी थोड़ी ना कि वेट से ग्रोथ है तो आपको पसंद नहीं आपका मेंटली ग्रोथ होना स्ट्रॉन्ग है। तो ये लाइफ स्टाइल का। आप एक डायग्राम देख रहे हो ये है हेल्दी लाइफ स्टाइल इसमें क्या देखो motivation exercise wellness mental health weight control medical care stop smoking साथ में अल्कोहल कंजप्शन भी स्टॉप करिए और कॉन्शियसनेस तो ये आपका क्या है? Healthy life style next topic आपका है difference between illness and disease illness और डिजीज में क्या डिफरेंस है? Illness can affect the body और mind mind in a myriad of different capacities a disease has a specific result on a body part और फंक्शन illness का मतलब है वो बॉडी या माइंड दोनों पे अफेक्ट करता है डिफरेंटली करता है कैपेसिटी उसकी डिफरेंट रहती है। और डिसीज का क्या होता है, वो बॉडी पार्ट या पूरे फंक्शन या फिर आप कह सकते हैं पूरी फिजियोलॉजी डिस्टर्ब कर देता है। जैसे कि साइन और सिम्टम्स में डिफरेंस होता है बेसिक सब वैसे ही illness और डिसीज में है। ये डेफिनेशन आप illness के एज इट इज लर्न कर लीजिएगा क्योंकि illness आपके में सिलेबस में मेंशन है टॉपिक नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ डिजीज या फिर आप कह सकते हैं टाइप्स ऑफ illness तो सबसे पहले एक्वायर्ड डिजीज एक्वायर्ड डिजीज का मतलब आ, सबसे पहले क्या होता है कि आप एक बार लाइफ टाइम में उसको एक्वायर करोगे या फिर कह सकते हो आफ्टर बर्थ जो आपको डिजीज इन्वायरमेंट से मिले वो आप होती है आपकी एक्वायर्ड डिसीज जैसे कि ट्यूबरक्लोसिस एग्जाम्पल एक्यूट डिसीज जिसका आ, आप साइन एंड सिम्टम्स देख रहे हो शॉर्ट टर्म में। एक्यूट का होता है कि उसका ट्रीटमेंट आप कर सकते हो। नेक्स्ट है क्रोनिक डिसीज इसका ट्रीटमेंट नहीं हो सकता क्योंकि ये लाइफ थ्रेटनिंग होती है और बहुत ही लॉन्ग टाइम के लिए होती है। फिर आपकी कंजेनाइटल डिसऑर्डर या फिर डिजीज इसमें हम लोग क्या होता है जो जेनेटिक डिसीज आती हैं जैसे कि AIDS S C I D S next है जेनेटिक डिसीज इसमें क्या होता है म्यूटेशन आ जाता है आपके जीन्स में। नेक्स्ट आपकी डिसीज है हेरिडिटरी उसको हम लोग इनहेरिटेंट डिसीज भी कहते हैं जो कॉज होती है जेनेटिक्स से जैसे कि एनीमिया बहुत सारी आपकी हेरिडिटरी भी होती है। लैट्रोजेनिक डिसीज लैट्रोजेनिक डिसीज का मतलब है एक ऐसी कंडीशन जिसका मेडिकल इंटरवेंशन साइड इफेक्ट्स और ट्रीटमेंट सब कैसा है इन एडवेंट आउटकम के साथ है। नेक्स्ट आपकी डिसीज है आइडियोपैथिक डिसीज इसका कोई कॉज नहीं है मतलब कि अननोन है। इनक्योरेबल जो अभी तक क्योर नहीं हो सकती जैसे कि आपको पता है कि कैंसर का जो लास्ट स्टेज होता है वो क्योर नहीं कर सकते। प्राइमरी डिसीज कॉमन जैसे कि cold fever arthritis it's a common जिसको बहुत ही ईजिली सही कर सकते हो। Secondary root cause for example आपको बैक्टीरियल डिसीज है आपने उसके लिए कुछ लिया उसकी वजह से कुछ और डिसीज हो गई। टर्मिनल डिसीज का मतलब होती है जो डेथ कॉज करेगी जिसका साइन एंड सिम्टम्स की आपने क्या करा उसको मतलब कि कंट्रोल नहीं करा। नेक्स्ट डिसऑर्डर डिसऑर्डर आपको पता है जैसे कि आपको मेंटल डिसऑर्डर कुछ है आप साइकेट्रिक से नहीं मिले वो कहीं ना कहीं क्योर नहीं कर पाएंगे आप तो वो प्रोग्रेसिव डिसीज बन जाएगी जिसकी वजह से आप जो जिसकी वजह से आप कभी भी क्योर नहीं हो सकते। तो ये टाइप्स हैं मैंने मीनिंग के साथ आपको एग्जाम्पल के साथ बता दिया एज इट इज आपको अपनी एग्जाम कॉपी में मेंशन करने हैं। हाँ जब टाइप्स ऑफ डिसीज ज़्यादा मार्क्स में तो सब मेंशन कर दीजिएगा और कम मार्क्स में तो फिर थ्री टू फोर मेंशन करिएगा वो डिपेंड करता है मार्क्स के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट आपका टॉपिक है stages of illness behaviour total five stage है stage one stage two stage three stage four stage five.
बेसिकली इन्होंने स्टेजेस को बहुत ही सिंपली वे में एक्सप्लेन करा है। स्टेज वन में आपको सिम्टम्स से एक्सपीरियंस होंगे। स्टेज टू में आप सिक रोल का प्ले करोगे। नेक्स्ट क्या मेडिकल केयर के कॉन्टेक्ट करोगे। स्टेप स्टेज फोर में सॉरी स्टेज फोर में आप डिपेंड करोगे क्लाइंट की केयर पे। स्टेप फाइव में रिकवरी करोगे। फॉर एग्जाम्पल हम सबसे छोटे एग्जाम्पल से स्टार्ट करते हैं फीवर से। आज आप फीवर अगर है तो आपको क्या होगा? बॉडी में पेन होगा। हेडक होगा, साथ में आपका सोर थ्रोट हो गया और स्पूटम सिक्रीशन हाई होगा। ये आपके क्या है? सिम्टम्स हैं फीवर के। नेक्स्ट स्टेज आपकी आएगी जब आप बिल्कुल सिक का रोल प्ले अज्यूम करोगे कि मैं बहुत ज़्यादा बीमार हूँ, मुझसे नहीं उठा जा रहा, मैं बहुत ही ज़्यादा सिक हूँ, कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठा पाओगे और कोई भी इंपॉर्टेंट स्ट्रॉन्ग स्टिमुलाई के लिए रिस्पॉन्स नहीं कर पाओगे। ये मेन लाइन होती है। फिर आप क्या करोगे? मेडिकल केयर से कॉन्टेक्ट करोगे। फॉर एग्जाम्पल मेडिकल स्टोर से दवा लोगे, नहीं तो फिर डॉक्टर से प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन लोगे। ये क्या होता है? क्लाइंट जो होता है वो वैलिड पॉइंट पे जाता है हेल्थ की। आपने हेल्थ illness कंटेनर पढ़ा ना, सेम वे वो चीज़ है। नेक्स्ट क्या डिपेंड क्लाइंट के। इसमें क्या होता है, आपने आपको पता चल गया कि आपको फीवर है। अब फीवर भी बहुत टाइप का होता है, अब टाइफाइड फीवर भी हो सकता है, मलेरिया फीवर भी हो सकता है। तो जैसे आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करेंगे कि आपको ये ये मेडिसिन बीडी लेनी है और या फिर ये मेडिसिन आपको आईवी लेनी है, तो आप सेम उन पर डिपेंड हो जाओगे कि वो जैसा कहेंगे वैसे केयर पे रहोगे। नेक्स्ट क्या रिकवरी। फिर अब जब आप फाइनल स्टेज की आपकी रिकवरी, जब आप प्रॉपर ट्रीटमेंट कराओगे तो उसमें रिकवरी के चांसेस होते हैं। जैसे कि क्रोनिक ILLNESS है तो इसमें क्या होता है और प्रोलॉन्ग्ड जाता है, बट अगर आप एक्यूट पे हो तो रिकवरी हो जाता है। रिहेबिलिटेशन अल्कोहलिक है, स्मोकिंग है, जिस चीज़ को हम लोग मेडिसिन से नहीं कर सकते उसको रिहेबिलिटेशन सेंटर्स कर देते हैं। तो ये था stages of illness behaviour. Next आपका टॉपिक है impact of illness on patient. आप बीमार हो, ILLNESS का मतलब क्या, आप बीमार हो, आपको डिजीज है, ठीक है। अब उससे आप क्या इंपैक्ट पड़ेगा पेशेंट पे, तो इंपैक्ट के अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले पेन होगा पेशेंट को। आप कोई भी डिजीज एग्जामिन कर लीजिए, पेशेंट है उसको डिप्रेशन होगा, एंजाइटी होगी। अब मैं बताती हूँ पेन क्यों होता है। अब नॉर्मल सी बात है, अगर जैसे उसे चोट लगे तो उसे क्या दर्द होगा। एंजाइटी का मतलब होता है टेंशन होना कि मैं सही हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे, इस टाइप ऑफ एंजाइटी। फिर फंक्शनल लिमिटेशन, फंक्शनल लिमिटेशन का होता है कि रेंज ऑफ मोशन, मतलब कि वो मूवमेंट उसका निल हो जाएगा। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल उसके पैर में चोट लगी तो वो क्या आपको लगता है कि वो चल पाएगा? नहीं। हाथ में लगी तो आप जितने भी हाथ वाले मूवमेंट है सब उसके रुक जाएंगे। नेक्स्ट क्या कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट। अब जैसे कि एक अफोर्डेबल है तो वो अफोर्ड करके अपना इलाज करा सकते हैं, बट कुछ पर्सन ऐसा होते हैं जो नहीं अफोर्ड करा पाते हैं, तो उनके लिए ट्रीटमेंट का कॉस्ट बहुत ही भारी हो जाता है। तो बहुत सारी डिसीज से वो ऐसे ही लड़ते रहते हैं बिना इलाज कराए। तो ये क्या चीज़ है, ट्रीटमेंट की वजह से। सेल्फ एस्टीम, सेल्फ एस्टीम आप मैस्लो हायरार्की पढ़ोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि आप कैसे अपने आप को होपलेस फील करोगे कि अरे मुझे तो ये हो गया, मैं कैसे रहूंगा। अब फॉर एग्जाम्पल इन सब में आप एड्स एक बार सोचिएगा, आप अपनी सोसाइटी में अपने आप में ही नहीं फील कर पाएंगे कि कैसे इस सबको मैं बताऊं, कैसे मैं डिपेंड रहूंगा प्रोफेशन पे। तो ये रहता है your appearance, अपना सॉरी your appearance, appearance की अगर मैं बात करूँ तो क्या होता है, हमारा रोल चेंज होने लगता है। हम लोग इल होते जाते हैं वैसे वैसे अपने एज यूजुअल एक्टिविटीज को चेंज कर देते हैं। Time attending service, of course ही बात है, टाइम मैनेजमेंट आपका डिस्टर्ब हो जाएगा। आप डिपेंडेंस जितना भी आपका रहेगा पीरियड ऑफ ILLNESS पे, वो फीलिंग्स पे ज़्यादा रहेगा, हेल्पलेस फील करोगे। स्लीपलेस नाइट, स्लीपलेस नाइट क्यों होंगे, क्योंकि आप एंजाइटी पे होगे। तो ये आप खुद से भी लिख सकते हो। अगर आपको कुछ ना समझ में foundation of Nursing में कोई भी हेडिंग आ जाए तो उस हेडिंग को अपने आप पे रख देना, या फिर उस डिजीज का या फिर एग्जाम्पल ले लेना, तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या पॉइंट्स है। बेसिक पॉइंट्स है, बस फर्क कितना है, उसको इन्होंने इंग्लिश में थोड़ा अच्छी इंग्लिश में लिख दिया। अगर आप बेसिक लिखना चाहते हो बेसिक से लिख सकते हैं, मार्क्स आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है Impact of illness and family changes. अब illness का इम्पैक्ट फैमिली पे क्या पड़ेगा, रोल चेंज हो जाएगा। फॉर एग्जांपल अभी मैंने एड्स बताया, अगर एड्स पता चलेगा कि है तो सबके थॉट्स चेंज हो जाएंगे कि अरे इसको एड्स कैसे हो गया, uh, सबके नेगेटिव थॉट्स आएंगे, राइट। फिर टेक रीअसाइनमेंट्स, सब कुछ आपको फिर से वहीं से स्टार्ट करना होगा जहाँ से आपने illness से पहले की स्टेज पे। इंक्रीज डिमांड ऑन टाइम, सबसे ज़्यादा टाइम की डिमांड बढ़ जाएगी फैमिली मेम्बर्स में कि सबको ये रहता है कि डिजीज़ कंडीशन है, शायद बचे ना बचे, ये वाली कंडीशन आ जाती है। एनजाइटी कंडीशन बढ़ जाती है। अगर इंसान हॉस्पिटल में एडमिट है, सब उसको देखने जाते हैं तो उसकी एनजाइटी हाई होती है, ना कि कम होती है। As a health care worker जब मैं हॉस्पिटल में वर्क करती हूँ तो मुझे ऐसा पहले लगता था कि हॉस्पिटल में कोई भी एडमिट है उससे मिलने जाएगा उस पर्सन को अच्छा लगेगा, बट ऐसा नहीं है। जब उसको हम लोग मिलने जाते हैं, उससे बात करते हैं या फिर उसकी कंडीशंस पे रिएक्ट रिएक्शन देते हैं तो उसका एनजाइटी लेवल बल्कि हाई हो जाता है, उसका पेन स्कोर हाई हो जाता है। कॉन्फ्लिक्ट होगा क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ से रहेंगी। फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो गया, मैंने अभी इकोनॉमी के लिए डिस्कस करा, आप सिंगल पर्सन पे हो या पूरी फैमिली पे हो, बात तो वही या नहीं है। नेक्स्ट क्या, loneliness as a result of separation. Of course ये बात है, जब आप हॉस्पिटल में डेढ़ दो महीने के लिए एडमिट हो गए तो आप अकेले हो जाओगे, फिर वो आपको हॉस्पिटल का एनवायरनमेंट कहीं ना कहीं नहीं अच्छा लगेगा, फिर आपको अपने ही लोगों से नफरत से होने लगेगी। मतलब मैं एक एग्जाम्पल से दे रही हूँ, आप बेसिक से समझना, उसको ऐसा सीरियस मत ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्या, चेंज इन सोशल कस्टम, तो आपके सारे कस्टम्स चेंज हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी कोई बॉडी ऑर्गन एम्पुटेट करना पड़ गया, एक्सट्रीमिटीज़ को एम्पुटेट करना पड़ गया, तो आपकी पूरी लाइफ चेंज हो जाती है, तो वो इंपैक्ट पड़ता है आपकी पूरी फैमिली पे। बेसिकली यूनिट वन आपका कंप्लीट हो गया है और unit one foundation of nursing का सिंपली ईजी था। अगर आपको कोई भी टॉपिक या कोई पॉइंट ना समझ हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा। लाइक करिए वीडियो को, शेयर कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। Thank you.